नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल Asclepius Ayurveda में। दोस्तों आज के सेशन में हम बात करेंगे सदाबहार पेरीविंकल के बारे में। दोस्तों आज के सेशन के माध्यम से हम आपको जानकारी देंगे सदाबहार क्या है, इसके अन्य नाम एवं गुण क्या हैं, इसके द्वारा होने वाले फ़ायदे, इन सारी बातों की जानकारी इस वीडियो के माध्यम से देंगे। सबसे पहले दोस्तों आप सबसे ये रिक्वेस्ट है, जो भी इस चैनल में नए हैं प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करना न भूलें। तो आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे सदाबहार क्या है। सदाबहार एक पुष्पीय पौधा है। इसका वैज्ञानिक नाम कैथरेंथस रोसियस है। सदाबहार को sadasuhagan, barahmasi, सदापुष्पा एवं सदाफली इत्यादि नामों से जाना जाता है। सदाबहार पौधे की पत्तियां हरे रंग की व चमकीली होती हैं तथा ये तीन रंगों के फूलों वाला पौधा होता है। ये बैंगनी कलर के फूल का भी पौधा होता है, इसमें सफ़ेद रंग के भी फूल पाए जाते हैं और गुलाबी रंग के फूल के भी पौधे ये पाए जाते हैं। जहाँ इसे लगाया जाता है वहाँ का स्थान कीटाणुओं से रहित होता है। इस पौधे की पत्तियाँ कड़वी होती हैं, जिसके चलते कोई भी जानवर इसे नहीं खाते। इसके अलावा नाम के मुताबिक ये हमेशा हरा भरा रहता है। अब हम बात करेंगे सदाबहार के औषधीय गुणों के बारे में। सदाबहार पौधे की पत्तियां, फूल एवं जड़ें फ़ायदेमंद होती हैं। इसमें कई प्रकार के क्षार एवं कई अन्य गुण पाए जाते हैं जो मधुमेह रोगियों के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। इसके अलावा इसके जड़ों की छाल का इस्तेमाल हाई Blood presure तथा मानसिक समस्याओं जैसे नींद न आना, तनाव, अवसाद इत्यादि में किया जाता है तथा यह दर्दनाशक के रूप में भी इसका इस्तेमाल होता है। सदाबहार की पत्तियों एवं जड़ों के इस्तेमाल से कई बीमारियों से राहत पाया जा सकता है, जैसे मधुमेह में आराम, रक्त शर्करा को कंट्रोल करना एवं रक्तचाप को नियंत्रित करना। सदाबहार से होने वाले फ़ायदे। सदाबहार का फूल, पत्ती या जड़ सभी पार्ट लाभकारी माना गया है। इसके इसी गुण के कारण इसे संजीवनी पौधे का दर्जा भी दिया गया है। इससे होने वाले फ़ायदे: मधुमेह में इसका लाभ मिलता है, Blood presure कंट्रोल रहता है, एलर्जी एवं इन्फेक्शन से भी इसमें लाभ होता है। एलर्जी वाले स्थान पे इसके फूल या पत्ती को पीसकर लगाने से बहुत फ़ायदा होता है। घाव या चोट में भी इससे फ़ायदा होता है। कहा जाता है कि इसकी पत्तियों और इसके फूलों को यदि घाव या चोट वाले स्थान पर पीसकर लगाया जाए तो वो जल्दी फ़ायदा देता है।
पत्तियों से निकलने वाले दूध को भी घाव के स्थान पर लगाने से घाव को जल्दी ही भर जाता है। इसके अलावा बवासीर, जहरीले जीवों के जहर को कम करने में ये कारगर है। बवासीर के स्थान पर इसके फूलों को पीसकर लगाने से उसमें लाभ मिलता है तथा यदि कोई भी जहरीले जीव जंतु काट लिए हैं तो उस स्थान पर लगाने से बहुत ही लाभ मिलता है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में आपने जाना कि सदाबहार क्या है, इसके अन्य नाम एवं गुण के बारे में जाने आप, इसके द्वारा होने वाले कौन कौन से फ़ायदे हैं, इन सब की जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आपको दी गई है। तो दोस्तों, I hope आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। तो मिलते हैं नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।